आज हम देखेंगे 2019 की एक ऐसी मूवी जहाँ एक आदमी सीधा 2024 से 19th century में पहुँच जाता है। ग्रिशा रशिया के एक बड़े आदमी का नालायक लड़का है। उसमें घमंड है, वो खड़ूस है, उसकी यही हरकतों की वजह से वो परेशानी में फंसता रहता था। वो ज़िंदगी में कुछ नहीं करता था सिवाय पार्टी करना, शराब पीना और लड़कियों का इस्तेमाल करना। एक रात को ग्रिशा तेज़ गाड़ी चलाता है और पुलिस उसे स्पीडिंग के लिए पकड़ लेती है। वो पुलिस वाले को रिश्वत देता है जैसे वो सबको देता था, पर पुलिस वाला वो रिश्वत लेने से मना कर देता है और ग्रिशा वहाँ से भागने की कोशिश करता है, पर पुलिस वाला उसे पकड़ लेता है। अब उसके अमीर पापा अपने बेटे को बेल दिलाने आते हैं, पर उनका बेटा तो पुलिस वालों के साथ बदतमीजी से बात करता है। इस पर पुलिस वाला ग्रिशा के बाप से कहता है कि अंकल जी अपने बेटे को संभाल लो, इसने बहुत बार रैश ड्राइविंग की है और इसकी वजह से हमारा पुलिस वाला भी घायल हो चुका है। बेल मिलने पर ग्रिशा का बाप ग्रिशा से कहता है कि क्या रे नल्ले छपरी बेरोजगार, तुझे तो कुछ काम नहीं है पर तू बिना नाम की मिट्टी में मिला रहा है। इस पर ग्रिशा शायरी कहता है, सुबह प्रभु का नाम लो, सुबह प्रभु का नाम लो और तुम भोसड़ी के अपना काम करो। इस समय पता चलता है कि ग्रिशा अपने बाप की भी रिस्पेक्ट नहीं करता था। ये देख के अमीर पापा अपनी गर्लफ्रेंड एनेस्थीसिया के पास जाते हैं। अपनी गर्लफ्रेंड को बताते हैं कि मेरे 10 मिलियन स्पर्म में से सबसे चूतिया स्पर्म ही कैसे मेरा बेटा बना। इस पे एनेस्थीसिया अमीर पापा को कहती है कि ये गधे की औलाद को एक ही जन सही कर सकता है जो मूवी बनाता है। वो उस डायरेक्टर से मिलने जाते हैं पर उसने सुसाइड कर लिया था, पर तभी वो जिंदा था और एक्टिंग कर रहा था। मतलब उसका काम ही ऐसी हरकतें करके उसको सच दिखाना था। उसके पास ऐसे बहुत से इक्विपमेंट थे जिससे वो चीज़ों को फेक करता था। इसके बाद हम ग्रिशा को क्लब के बाहर निकलते हुए देखते हैं, जहाँ उसकी गाड़ी कोई टो कर रहा था। वो ग्रिशा टो करने वालों का पीछा करता है और उसको बेहोश करने के लिए कोई गोली मारता है। वो फिर पुराने घोड़ों के अस्तबल में उठता है, वो भी अलग कपड़ों में, और वहाँ एक लड़का उसे कहता है कि काम कर वरना मालिक डांटेगा। वहीं उस ज़मीन का मालिक आता है जो एक लड़के को वहाँ पे काम सही से ना करने के लिए चाबुक मारता है। ग्रिशा को कुछ समझ नहीं आता कि वो कहाँ पहुँच गया और वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है। ये साल कुछ 1960 का था। वो बाहर निकलता है और लोगों से मदद माँगता है और पुलिस को बुलाने पर लोग ऐसे एक्टिंग करते हैं जैसे ये तो पागल हो गया, क्या बोल रहा है। वो भागते भागते एक झील में गिरता है और फिर जब कपड़े सुखाने बाहर आता है तो लोग उसे पकड़कर फांसी के लिए ले जाते हैं। इनका मालिक था डिमित्री। डिमित्री की बेटी का उसी दिन बर्थडे था और वो नहीं चाहती थी कि उस दिन किसी को मारा जाए, तो उसकी गुजारिश पे डिमित्री ग्रिशा को फांसी की सज़ा नहीं देता। वहाँ पे डिमित्री की बेटी और ग्रिशा दोनों एक पक्षी को देखते हैं जो असल में एक ड्रोन था, और हमें भी बताया जाता है कि ग्रिशा का बाप एक टावर में डायरेक्टर के साथ खड़ा हुआ है और उससे बात कर रहा है। यहाँ पे हमें समझ आता है कि ये तो एक सेट है और यहाँ पे बाकी सब एक्टिंग कर रहे हैं और यहाँ पे ग्रिशा को ऐसा दिखाया जा रहा है कि वो Time travel करके पीछे चला चुका है। इसमें अमीर पापा की गर्लफ्रेंड भी उनकी मदद कर रही थी। वहाँ हर जगह कैमरा थे और स्नाइपर लेके लोग भी छुपे थे जो अगर ग्रिशा को कुछ शक हो जाए तो उसे बेहोश करने के लिए उसे शूट करने वाले थे। यह अमीर पापा का फिर से कटता है। एक्चुअली वो देखता है उनकी गर्लफ्रेंड और डायरेक्टर बहुत झगड़ रहे थे। तब उसे पता चलता है कि उसकी गर्लफ्रेंड जिसने कहा था कि वो डायरेक्टर को हॉरर मूवी साथ करने के समय से जानती है का मतलब था कि वो एक्चुअली डायरेक्टर की एक्स वाइफ थी।
जो अपनी शादी को हॉरर मूवी कह रही थी। जहाँ ग्रीशा अब मान चुका था कि वो Time travel कर चुका है, वहीं डायरेक्टर बाकी एक्टर को जो वहाँ एक्टिंग कर रहे थे उन्हें समझाता है कि औरतें अपने पैर शेव ना करें, मर्द अपनी दाढ़ी शेव ना करें और औरतें ना ब्रांडेड अंडरवेयर पहने, ना ही ब्रांडेड ब्रा पहने और ना ही इयरिंग वगैरह पहने, ताकि गलती से अगर ग्रीशा देख ले तो उसे कोई शक ना हो। ग्रीशा अब बहुत ही बेकार जिंदगी जी रहा था। उसे मक्खी पड़ा हुआ खाना मिलता था, जो घोड़ों से वो डरता था उनकी उसे देख रेख करनी पड़ती थी। एक दोपहर को वो अपने मालिक की बेटी को रोता हुआ देखता है। पूछने पर उसके मालिक की बेटी बताती है कि मेरे पापा ने मेरी शादी अमीर बुढ़े से करवा दी है, पर मुझे वो बुढ़ा पसंद नहीं और मुझे उससे शादी नहीं करनी। इस पर ग्रीशा उसे कहता है कि उस बुढ़े से शादी कर ले, क्योंकि एक तो बुढ़े के बैंक बैलेंस में दम है, ऊपर से उसके दिन कम है। एक दिन ग्रीशा चिकन चुराता है और अपने इस्तबल वाले दोस्त से सामान इकट्ठा करने कहता है ताकि वो चिकन बनाए। उसका दोस्त सामान इकट्ठा करता है, पर चिकन बनाकर ग्रीशा वो चिकन अकेले ही खा जाता है। तभी मालिक चिकन चोर को गुनाह कबूल करने कहता है और ग्रीशा चुप रहता है। इस पर उसका मालिक उसके दोस्त को चाबुक मारता है, पर ग्रीशा को इस बात से कुछ फर्क नहीं पड़ता। यहाँ ये दोनों की बात चल रही होती है, वहीं हम घोड़ों को चलाने वाली लीजा को घोड़े से उतरते हुए देखते हैं, जहाँ उसकी स्कर्ट फंस जाती है और ग्रीशा यहाँ लीजा का मॉडर्न अंडरवेयर देख लेता है। उसे शक होता है और वो लीजा को जमीन में लिटाकर उसके अंडरवेयर चेक करने की कोशिश करता है, बट बाकी लोग उसे बलात्कारी समझकर रोकते हैं और लीजा वहां से नौ दो ग्यारह हो जाती है। वहीं अमीर पापा कहते हैं कुत्ते की दुम है मेरा औलाद, वो तो सही नहीं होगा, ये एक्टिंग बंद करते हैं। पर तभी ग्रीशा लीजा को सॉरी बोलने जाता है। अब बाकी गांव वाले सोचते हैं लीजा तो कहानी में ज़रूरी नहीं है, पर डायरेक्टर उनको लीजा के घर का पता ग्रीशा को बताने कहता है। वहीं ग्रीशा लीजा से माफ़ी मांगता है और उसे एक लकड़ी भी पकड़ाता है ताकि अगर वो उसे मारना चाहे तो उसे मार ले। आगे हम देखते हैं कि गांव वालों का एक त्यौहार आता है इवान कुपाला। इस रात के लिए कहते हैं कि जिसके साथ आप ये रात रहो उसके साथ आप जिंदगी भर रहते हो। ग्रीशा म्यूजिशियन को लामड़ा बजाना सिखाता है और सबसे लाइन बनवाकर डांस करवाता है। यह डायरेक्टर जिसके साथ उसकी सेटिंग करवाना चाहता था, मालिक की बेटी, वो आती है और ग्रीशा को कहती है मैं अपनी जान ले लूंगी पर बुड्ढे से शादी नहीं करूंगी। और हमें पता चलता है हमारा हीरो ग्रीशा उसको कर्वी लड़की नहीं स्लिम लड़कियां पसंद थी, इसलिए वो मालिक की बेटी की जगह लीजा पर लाइन मारता है और वो उसे ये सब भी बताता है कि फ्यूचर में क्या क्या होने वाला है। वहीं ग्रीशा वो मालिक की बेटी को इग्नोर ही कर देता है। वहीं ग्रीशा का दोस्त उसके पास भागकर आता है और बताता है कि मालिक की बेटी तो झील में कूदने गई है। अब ग्रीशा हार कर उसे बचाने जाता है और झील से उसे बचाकर गांव में वापस ले आता है। वहाँ मालिक की बेटी ग्रीशा के साथ टची होने की कोशिश करती है, बट अपना भाई ग्रीशा लीजा से मिलने के लिए निकल पड़ता है। लीजा तब तक घर चली गई थी तो ग्रीशा उसके घर पर पहुंचता है और वहां पहुंचकर वो उसके साथ रहने की बात कहता है, बट लीजा इस बात पे दरवाजा मुंह पर बंद कर देती है। अगले दिन डायरेक्टर लीजा को मेन कैरेक्टर की सेटिंग बना देता है। लीजा को ग्रीशा के साथ ना चुम्मी करनी थी और ना सोना था, पर उसे उसे सुधारना जरूर था। अब देखने वाली ये बात थी कि गांव के मालिक का बेटा था जो असल जिंदगी में लीजा का बॉयफ्रेंड था। अब ये याद रखना कि अगर ये मालिक का बेटा है तो इसकी बहन भी है जिसको ग्रीशा ने जेल में डूबने से बचाया था। अब होता है ट्विस्ट, जहां ग्रीशा लीजा के चक्कर में था, वहाँ उसके रियल बॉयफ्रेंड को पसंद नहीं आता कि उसकी गर्लफ्रेंड ग्रिशा के साथ रहती है और कहानी में उसकी बहन बनी हुई लड़की को ये पसंद नहीं आता कि ग्रिशा उसे छोड़ लीजा के पीछे पड़ गया है। इसके चलते ये दोनों संभोग करते हैं। तो ग्रिशा और लीजा ये देख लेते हैं। या लीजा तो जानती थी कि वो असल जिंदगी में उसका बॉयफ्रेंड था, पर हमारा हीरो ग्रिशा समझता है कि मालिक के बेटा और बेटी संभोग कर रहे हैं और उसका दिमाग का स्क्रू हिल जाता है। बाद में डायरेक्टर इन दोनों की इस हरकत की वजह से उन्हें शूटिंग से निकाल भी देता है। लीजा का मूड ऑफ हो जाता है क्योंकि उसका बॉयफ्रेंड उसे धोखा देता है, पर ग्रिशा उसे खुश करने के लिए खाना बनाकर उसके साथ टाइम स्पेंड करता है और फिर वो घूमने जाते हैं। और यहाँ ग्रीजा उसे बताता है कि अगर वो फ्री होता तो वो लीजा के साथ शादी भी कर लेता, पर वो तो आज़ाद नहीं है। वहीं क्योंकि डायरेक्टर ने मालिक की बेटी को काम से निकाल दिया था तो वो न्यूज़ चैनल पर पहुंच जाती है। वहाँ वो कहती है कि एक अमीर आदमी ने लीजा को किडनैप करवाया है। ये सब न्यूज़ में देखकर अमीर पापा डायरेक्टर को ये सब बंद करने कहते हैं, पर डायरेक्टर कहता है अभी थोड़ा रुक जाओ, अभी पुलिस आई नहीं है। लीजा और ग्रिशा को अब सच्चा प्यार हो गया था। तभी उनका दोस्त आता है और कहता है कि गांव में हमला हो गया है और डाकू आए हैं और सबको वहां पे इकट्ठा होना पड़ेगा, वरना गांव जला देंगे ये डाकू। अब इन डाकुओं को बहुत खाना दिया जाता है, पर ये तो हवस के पुजारी थे, इन्हें एक लड़की भी चाहिए थी। पहले ये लड़की को पकड़ते हैं, पर उसका बाप उसको बचाने के लिए लड़ता है और मर जाता है। डाकुओं को उसके बाप की हिम्मत देख के लगता है कि इस लड़की को छोड़ देना चाहिए, तो उस लड़की को छोड़ देते हैं और फिर लीजा को उठाते हैं। डाकू लीजा को पकड़ लेते हैं और लीजा रोने लगती है और हमारा हीरो वहां से डर के भाग जाता है। तभी उसके अमीर पापा कहते हैं कि ये बंद करो, ये तो कुछ सुधरेगा नहीं और पुलिस वाले आके मुझे पकड़ लेंगे। इस पे डायरेक्टर ग्रिशा पे भरोसा दिखा के कहता है ये कि नहीं नहीं, ये कुछ तो करेगा। वहीं हम देखते हैं कि हमारा ग्रिशा वहाँ पीछे घोड़े में बैठकर आता है और लीजा को बचा के वहाँ से ले जाता है। तभी सेट पे पुलिस भी आ जाती है और अमीर पापा से पूछते हैं कि यहाँ क्या चल रहा है, बट यहाँ पे उन लोग पुलिस को कह देते हैं कि यहाँ पे शूटिंग चल रही है, क्योंकि ग्रिशा और लीजा तो वहाँ से भाग चुके थे घोड़े पे बैठ के। वहीं दूसरी तरफ ग्रिशा और लीजा घोड़े पे एक पेट्रोल पंप के पास पहुंचते हैं, जहां ग्रिशा के दिमाग का दही हो गया, पर कुछ समझने से पहले ही उसे स्नाइपर गोली मार देता है और बेहोश कर देता है। जब ग्रिशा हॉस्पिटल में उठता है, उसका बाप उसे तीन महीने से कोमा में होने की बात कहता है। ग्रिशा वापस अपनी लाइफ जीता है, पर उसे वो मजा नहीं आता। वो पुलिस वालों से माफी मांगता है और अपनी गाड़ी भी उन्हें दे देता है। वहीं एक दिन उसे मालिक का बेटा और बेटी मिलते हैं, जो असल जिंदगी में बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड अब बन चुके थे, असल जिंदगी में बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बन चुके थे। वो उनसे लीजा के बारे में पूछता है, पर पहले वो तो कुछ उसे बताने से मना कर देते हैं और उसे जानने से मना कर देते हैं, पर बाद में उस पर दया खा के वो लीजा का पता बता देते हैं। इस पे ग्रिशा लीजा से मिलने जाता है, जहां हमें पता चलता है कि लीजा असल जिंदगी में एक घोड़ों की केयर टेकर थी और फिर वो वहां जाकर लीजा से प्यार का इकरार करता है और फिर दोनों किस करते हैं। फिर वो अपने पापा की और उसकी गर्लफ्रेंड की शादी में पहुंचता है, जहां वो उसे नई लाइफ देने के लिए शुक्रिया कहता है। I hope कि आपको ये मूवी पसंद आई। प्लीज कमेंट में ज़रूर बताना कौन सा सीन सबसे ज़्यादा फनी था। तब तक के लिए बाय।